Hello students, welcome to MENIIT. तो बच्चों आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं कि आपका JEE Main का रिजल्ट आ चुका है एंड आपकी जो परसेंटाइल है वो देखने के बाद आपके मन में इच्छा होगी कि सर मैं कौन सा आईआईटी कॉलेज ले सकता हूं या कौन सा एनआईटी कॉलेज ले सकता हूं। आज की वीडियो में स्पेसिफिकली बात करेंगे वो कौन सी टॉप NITs हैं जिन्हें आपको टारगेट करना चाहिए, या फिर अगर मुझे एनआईटी में कोई पर्टिकुलर ब्रांच चाहिए, मुझे अपनी कैटेगरी पे कौन सी ब्रांच मिल सकती है, कौन सा एनआईटी चूज करना चाहिए। इसके लिए बच्चों मुझे मालूम है आप क्या करने वाले हैं, आप बहुत सारे वीडियो जो है यूट्यूब पे जाके देखने वाले हैं, but yes there is a shortcut. उस प्रोसेस के थ्रू जो है आप इजीली सारी चीजें एनालाइज कर सकते हैं। तो मैम और मैं पूरी डिटेल्स जो है आपको इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं।
सो हेलो स्टूडेंट्स, ये बात बिल्कुल सही कही सर आपने। हमारे पास अगर हम टॉप 10 NITs की बात करें तो 10 NITs हो गई एंड फिर मल्टीपल डिपार्टमेंट्स हैं, civil, mechanical, electrical, computer science. अगर सबकी डिटेल स्टूडेंट वीडियो के थ्रू जानने जाएंगे तो मिनिमम 50 टू 55 वीडियोस आपको देखने पड़ जाएगी and time is very precious. तो ऐसा शॉर्टकट आपको बताते हैं जहां पर आपको ऑथेंटिक डेटा भी मिल जाएगा और आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सारी NITs का ओपनिंग रैंक्स क्या थी, क्लोजिंग रैंक्स क्या थी, ये सारी चीजें चेक कर पाओगे। बट उससे पहले सर सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि टॉप 10 NITs कौन-कौन सी हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं NIRF ranking के बेसिस पर। जो सबसे पहली NIT है that is your NIT Trichy, second आपकी है nit surathkal, थर्ड आपकी है nit Rourkela and फोर्थ आपकी है nit warangal, फिफ्थ है nit Calicut. नेक्स्ट अगर हम बात करें एनआईटी जयपुर हो गई, एनआईटी सिलचर हो गया, एनआईटी नागपुर हो गया, NIT Durgapur and NIT Jalandhar. अगर आप यहाँ पर सारी NITs को देखोगे तो यहाँ पर हमने हैशटैग करके रैंकिंग को भी मेंशन कर दिया है। तो त्रिची जो है वो नंबर 1 पर चल रही है एंड बहुत सारे स्टूडेंट सर, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो न्यू IITs को छोड़ के ओल्ड NITs की तरफ बढ़ते हैं। तो अगर आपको न्यू आईआईटी मिल रही है और उसी के कंपेरिजन में nit trichy मिल रही है, सो nit trichy कई बार one of the best decision हो जाता है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि यहाँ के पैकेजेस भी काफी अच्छे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफी अच्छा है और क्वालिटी एजुकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलती है।
करेक्ट मैम, तो मेनली वो जाता है बच्चों कि हम जो है बहुत बार ये सोचते हैं कि नहीं मुझे आईआईटी के अंदर ही सीट चाहिए और उस केस के अंदर हम NITs को नेग्लेक्ट कर देते हैं।
हम्म,
ऐसा नहीं है, जैसा मैम ने बताया ये सारी चीजें डिसाइड होती है कि उस इंस्टीट्यूट का इकोसिस्टम कैसा है, वहाँ के लोग कैसे हैं, वहाँ के एल्यूमिनस कैसे हैं।
एग्जैक्ट, हम्म,
तो ये जो सारी चीजें हैं आपको बहुत अच्छे से इन टॉप 10 NITs के अंदर मिल जाती है। तो मैम इनसे थोड़ा सा और इनको बताते हैं कि NITs कहाँ लोकेटेड है एंड किस तरह से एनालाइज कर सकते हैं।
बिल्कुल सर, यस सर, क्योंकि ये सर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। कई बार स्टूडेंट फैमिली कंडीशंस की वजह से, अ, बहुत दूर नहीं जाना चाहते, तो आपको एक बार लोकेशंस पता होंगी। ये जो टॉप NITs हमारी हैं उनके लोकेशन आप मैप पर देख सकते हो और उसके बेसिस पर आप डिसीजन ले सकते हो कि कौन सी एनआईटी आप प्रेफर करने वाले हो। यहाँ पर हमने लोकेशंस को भी मेंशन कर दिया है। इसी के साथ साथ अगर हम बेस्ट ब्रांचेस की बात करें तो देखिए सर, बेस्ट जैसा मुझे लगता है ऐसा कुछ होता नहीं है, इट डिपेंड कि आपका क्या गोल है, आप किस डिपार्टमेंट में इंटरेस्टेड हो। अभी अगर हम प्रेजेंट सिनेरियो की बात करें तो majority of student taking interest in computer science and IT, but उसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी इंटरडिसिप्लिनरी डिपार्टमेंट्स हैं जिसमें स्टूडेंट इंटरेस्ट लेते हैं और आज के टाइम पर अपने बीटेक को कंप्लीट कर रहे हैं। सो ये वाला कॉलम ऐसे ही नहीं बनाया, ये हमने टोटली आपके ऊपर छोड़ दिया है। अकॉर्डिंग टू योर इंटरेस्ट आप चूज करिए। और ये सर ऐसी चीज़ है ना कि चार साल आपको फिर उसी चीज़ को फॉलो करना है, उसी चीज़ को पढ़ना है, तो ये तो टोटली आप पर ही डिपेंड होना चाहिए और आपको ही ये डिसीजन अपने हाथ में रखना चाहिए। तो सर सबसे पहले चलते हैं कि वो जो हमने बोला है कि क्विक आप चीज़ें चेक कर सकते हो, शॉर्टकट एक अपना सकते हो, तो उसके बारे में डिस्कस करते हैं।
शॉर्टकट। डेफिनेटली मैम। तो बच्चों आपको करना क्या है, जैसा हमने कुछ डेटाबेस खोल रखा है पर मैं आपको बता दूं आपको क्या करना है, ठीक है। देखो आप सबको पता है कि जोसा करके काउंसलिंग बॉडी है जो सारा का सारा जो है काउंसलिंग कंडक्ट कराती है। तो आपको सिर्फ गूगल पे जोसा काउंसलिंग डालना है। ध्यान रखना इसमें 2024 वाला भी डेटा है जो लेटेस्ट वाला है वो ब्लैंक है, अभी उसके अंदर कुछ आएगा नहीं, बट आपको जो है ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक देखनी है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं टू वेरीफाई, आप देख लीजिए ये लास्ट ईयर 23 का जो है पूरा एनालिसिस है यहाँ पर। इसके थ्रू आप पूरी चीजें चेक कर सकते हैं। मैं जैसे ही मैम पूरा बताएंगे उससे पहले एक छोटी सी चीज बता देता हूं। ये बच्चे सोचते हैं कि सर ये राउंड 1 2 3 4 5 6 क्या है। आपको अलग अलग राउंड्स होते हैं काउंसलिंग के जिसमें पार्टिसिपेट करना होता है। जहां आपको ऐसा लगता है कि यार ये मेरी पसंद की चीज है तो वहां पर आप काउंसलिंग को लॉक कर देते हैं और फर्दर राउंड्स में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं।
नहीं करते,
हम क्या करेंगे, बेटर एनालिसिस के लिए सिक्स्थ राउंड में क्या रहा उस चीज के ऊपर बात करेंगे।
क्योंकि सिक्स राउंड में आपको पता चल जाएगा कि भाई मैक्सिमम पॉसिबिलिटी क्या है किसी भी एनआईटी में एंटर करने की। तो सपोज कर लेते हैं आप सिक्स्थ राउंड का डेटा चेक करना चाहते हो, तो आपने सबसे पहले सिक्स्थ राउंड चूज कर लिया। देन उसके बाद आपको इंस्टीट्यूट चेक करना है कि आप कौन से इंस्टीट्यूट, लाइक गवर्नमेंट फंडेड हो गया, आईआईटीज हो गई, ट्रिपल आईटीज हो गई, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी हो गया। तो हम जैसे एनआईटी की बात कर रहे हैं तो आप एनआईटी पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद सारी NITs की लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। Then you have to choose कि आप कौन सी एनआईटी का चेक करना चाहते हो। तो I think sir number one NIT को टारगेट करना चाहिए।
बिल्कुल मैम,
तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं nit trichy के तरफ, ठीक है। तो इसको जब आप ऐसे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर nit trichy मिल जाएगा। उसके बाद मोस्ट फेवरेट डिपार्टमेंट अभी जो है प्रेजेंट टाइम पे स्टूडेंट का वो कंप्यूटर साइंस है, तो उसी को एज ए एग्जाम्पल ले सकते हैं, बट जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ कंप्यूटर साइंस ही चेक कर पाओ। यहाँ पर जब आप लिस्ट देखोगे तो सारे डिपार्टमेंट्स आपको मिल जाएंगे। मतलब ये एक ऐसी चीज है जहां पर आपको ऑथेंटिक डेटा तो मिलेगा, प्लस आपका टाइम भी बहुत ज्यादा सेफ हो जाएगा। और आप तो, तो खुद ही इंटेलिजेंट हो ना, why to depend on others, why to watch 50-60 videos on the same thing, जो आप खुद से चेक कर सकते हो, अपना ब्रेन यूज करके अपनी प्रॉपर एनालिसिस कर सकते हो। तो टारगेट सर वही है कि बच्चों को जो है सेल्फ इंडिपेंडेंट बनाया जाए और स्टूडेंट खुद से सारी चीजों को बढ़िया तरीके से चेक करें। तो कंप्यूटर साइंस एज ए एग्जाम्पल हम यहाँ पर कंसिडर कर लेते हैं। देन उसके बाद बेटा आपको यहाँ पर कैटेगरीज मिल जाएंगी, आप चाहो ऑल कैटेगरी चेक कर सकते हो या फिर आप जो भी स्पेसिफिक कैटेगरी में लाई करते हो उसको आप बढ़िया तरीके से चेक कर सकते हो। हम यहाँ पर ऑल कैटेगरी ले लेते हैं। ऑल कैटेगरी लेने के बाद जस्ट आपको सबमिट कर देना है और आप देख सकते हो यहाँ पर प्रॉपर डिटेल्स आ गई हैं।
ओपनिंग रैंक्स आ गई हैं, क्लोजिंग रैंक्स आ गई हैं और कैटेगरी वाइज होम स्टेट हो गया, अदर स्टेट हो गया, सारा डेटा आपको मिलेगा। सर इसको भी एक बार डिटेल में डिस्कस कर रहे थे क्योंकि जेईई मेंस का जो रिजल्ट आएगा उसमें स्टूडेंट को परसेंटाइल दी होगी, बट यहाँ पर क्या है कि सर रैंक दी हुई है तो कैसे स्टूडेंट एनालिसिस करेंगे अपने अकॉर्डिंग, सर उस पर थोड़ा सा बात करते हैं।
करेक्ट करेक्ट, हाँ, श्योर श्योर श्योर। तो बच्चों देखो, इस साल जो है 24 के अंदर, 2024 के अंदर अराउंड 14 लाख स्टूडेंट्स जो है जेईई मेन के अंदर अपीयर करें। हमें इस डेटा से यहाँ पर कुछ एनालॉजी नहीं लगानी क्योंकि ये करंट डेटा है एंड ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं वो लास्ट ईयर का डेटा है, उसके अंदर 11 लाख एस्पिरेंट्स ने जेईई मेन को जो है दिया था। अब देखो, अगर आपको यहाँ पर परसेंटाइल और रैंक का कुछ रिलेशन निकालना है तो बहुत सिंपल चीज है। आप देख सकते हैं nit trichy के अंदर सीएस ब्रांच के अंदर होम स्टेट कोटा के अंदर क्लोजिंग रैंक 5164 रही थी। अगर एक सिंपल कैलकुलेशन मैं करता हूं, मैं आपको बोलता हूं 11 लाख का जो है 1% कितना होगा, तो आप बोलेंगे 11,000 सर। अगर मैं आपको बोलता हूं कि 0.5 क्या होगा, तो आप बोलेंगे रफली रफली मैच कर रहा है 5500, ठीक है। तो इसका मतलब अगर कोई ब्रांच 5164 पे क्लोज हो रही है तो बच्चे को एटलीस्ट 99.5 परसेंटाइल लेके आना था अगर वो चाहता मैं इसके अंदर एडमिशन ले सकूं। सिमिलरली अगर एचएस की जगह हम अदर स्टेट की बात करें तो अदर स्टेट में ऑब्वियसली कंपटीशन थोड़ा ज्यादा रहता है, यहाँ पे थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा आप देख सकते हैं यहाँ पर 1509। तो यहाँ पर रफली मैं कह सकता हूं 98.5 जो है परसेंटाइल कट ऑफ यहां पर गया था nit Trichy computer science other state branch के अंदर। इसी तरह से जो है बच्चों आप बाकी सब जगह भी देख सकते हैं कि सर यहां पर EWS economical weaker section, then OBC, SC, ST, इन सब के अंदर आप अपनी कट ऑफ चेक कर सकते हैं। मैं जस्ट आपकी हेल्प के लिए एक और जो है यहाँ पर चेक करके बता देता हूं यहाँ पर कि देखो यहाँ पर जो है अगर आप देखोगे तो होम स्टेट ईडब्ल्यूएस में 3280 ये जो है ये रैंक गई थी। आपको करना क्या है यहाँ पर, बहुत सिंपल लॉजिक, आपको 11 लाख से डिवाइड करके पहले पता करना है कि ये कितना परसेंट है उसका, उसके बाद आप उसे 100 में से माइनस करके परसेंटाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं। मैम एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है यहाँ पर, ये female only super and numeracy, ठीक है।
Yes sir,
इसका मतलब क्या है मैं ये भी बता देता हूं बच्चों को, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है।
yes sir, important है,
अभी जब आप इसे देख रहे हैं ना तो you can ignore this data. Reason कि ये तभी एक्टिवेट होता है जब सेम मार्क्स पे मल्टीपल कैंडिडेट्स हैं और उसमें भी फीमेल हैं। फॉर अ सिंपल लॉजिक मैं आपको बता सकता हूं, अगर किसी एनआईटी के अंदर किसी ब्रांच में 30 सीट्स हैं, बट जब पूरी रैंकिंग अरेंज की गई तो थर्टीएथ रैंक पे 2 या 3 बच्चे आ जाते हैं, उसमें फीमेल भी है। तो एक सिंपल प्रोसेस बनाया गया है कि हम फीमेल को इंक्लूड करके जो है नंबर ऑफ सीट्स को इंक्रीज कर देते हैं।
इंक्रीज कर सकते हैं ताकि हम फीमेल्स को थोड़ा सा प्रिविलेज दे सकें,
दैट इज द लॉजिक। हाँ, जिससे कि जो है उनका भी जो है इस कोर्स के अंदर एडमिशन हो जाए। तो that is the ideology behind this.
एडमिशन हो जाए। Okay,
So अभी के लिए बच्चे इसे इग्नोर करके नॉर्मल वाला जो है जेंडर न्यूट्रल उसके थ्रू जो है अपना प्रेडिक्शंस देख सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
सो फाइनली इसी तरीके से अब आप क्या है अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ये डेटा पुट करिए, सबमिट करिए और बहुत सारा ऑथेंटिक डेटा आप फेच कर सकते हो और फिर उसके एनालिसिस भी आप बढ़िया तरीके से कर सकते हो। सो आई थिंक, uh, सारी डिटेल हमने डिस्कस कर ली है, बट हर बार ऐसा होता है कि आप लोगों के माइंड में भी कुछ ना कुछ डाउट्स रह जाते हैं, तो उस डाउट को पूछना जो है वो आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कॉमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स को लिखना बिल्कुल ना भूलें। We will address your doubts also. Thank you very much, good bye and take care.
Thank you बच्चों, best wishes for your all the other examinations.